Hello friends, welcome back. मैं Atif Aarfi एक बार फिर हाजिर हूं अपनी अगली वीडियो के साथ, और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हम एप्लीकेशन कैसे लिखते हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलें ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। डियर स्टूडेंट्स, आज जो मैंने टॉपिक सेलेक्ट करा है वो है एप्लीकेशन, जिसको हम हिंदी में आवेदन कहते हैं, उर्दू में इसको हम दरखास्त कहते हैं। ये हमारे डेली लाइफ का पार्ट है। ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर आपको एक बहुत अच्छा सा एप्लीकेशन लिखना नहीं आता वो भी तो आपको ऐसा समझा जाता है कि जैसे आपको कुछ भी नहीं आता। हम अपनी डेली लाइफ में ऐसी बहुत सारी जगहों पे सिचुएशन फेस करते हैं जब हमें एप्लीकेशन लिखना पड़ता है। तो चलिए मैं आपको बताने वाला हूं, इसमें मैं इंग्लिश में आपको बताऊंगा कि हम एप्लीकेशन कैसे लिखते हैं। आते हैं और इस वीडियो को देखने के बाद आप बिल्कुल ये मत कहना कि मुझे अब एप्लीकेशन लिखना नहीं आता। चले आते हैं हम क्लासिफिकेशन की तरफ। पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो लेटर होता है ना, एप्लीकेशन नाम की कोई चीज होती नहीं है यार, सब लेटर है, सब लेटर है। उस लेटर को ब्रॉडली दो हिस्सों में बांटते हैं हम। पहला ये है फॉर्मल लेटर और दूसरा है इनफॉर्मल लेटर। देखो, फॉर्मल लेटर और इनफॉर्मल लेटर में फर्क क्या है। आप जो अभी पीछे हमारे थंबनेल में आपने एप्लीकेशन देखा ना, ये एप्लीकेशन वही फॉर्मल लेटर है, यानी जो हम फॉर्मल लेटर लिखते हैं वही एप्लीकेशन होता है। फॉर्मल लेटर हम कहते हैं कि उन लेटर्स को जिनको हम किसी ऑफिशियल जगहों पे लिखते हैं, हम किसी एडिटर को लिखें या फिर हमने स्कूल को लिखा, कॉलेज को लिखा, बैंक में लिखा, किसी मजिस्ट्रेट को लिखा, कहीं भी लिखा हमने, तो इस तरह जहां पे हमें प्रोफेशनली खुद को रिप्रेजेंट करना पड़ता है, तो उस तरह के लेटर को हम फॉर्मल लेटर कहते हैं। और इनफॉर्मल लेटर हम उन लेटर्स को कहते हैं जो हम अपने रिलेटिव्स को, अपने रिश्तेदारों को, माँ बाप, भाई बहन, इनको लिखते हैं, वो इनफॉर्मल लेटर कहलाता है। तो चलें, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि how to write a formal letter, यानी हम एक फॉर्मल लेटर कैसे लिखेंगे, यानी जिसको आप एप्लीकेशन कहते हो वो एप्लीकेशन हम कैसे लिखेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि जो एप्लीकेशन होता है या फॉर्मल लेटर होता है उसको लिखने के 7 स्टेप्स होते हैं। There are 7 steps of writing a formal letter, यानी आपको अगर फॉर्मल लेटर लिखना है तो आपको 7 स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा। उन 7 स्टेप्स को फॉलो करने के बाद आप एक बहुत अच्छा सा फॉर्मल लेटर लिख लोगे। मैं लेटर लिखने के लिए मैं एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दूं कि जितनी इंपॉर्टेंट इसकी बॉडी होती है ना कि आपको कंटेंट क्या लिखना है, कौन से टॉपिक पर लिखना है आपको <clears throat> सामने वाले के डेजिग्नेशन के अकॉर्डिंग, उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि आप उसको डिजाइन कैसे करते हो। मैंने यहाँ पे बड़ी अच्छी डिजाइनिंग तैयार की है कि हम जब किसी को फॉर्मल लेटर लिखेंगे आप बिल्कुल इस टाइप से लिखना जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। अगर आपने बिल्कुल इस तरह से अपने लेटर को, अपने एप्लीकेशन को सजा दिया तो आप समझो कि आपने बाजी मार ली, आपसे बेहतर लेटर या एप्लीकेशन कोई नहीं लिख सकता।
चले आते हैं हम अपने फर्स्ट स्टेप की तरफ। हमारा जो फर्स्ट स्टेप है वह है address and the designation of the concerned person, यानी जो कंसर्न पर्सन है, यानी जिसको हम लेटर लिख रहे हैं उसका डेजिग्नेशन, यानी उसका जो पद है वो कौन से पोस्ट पे है और उसका पता क्या है। जैसे सपोज आपको कोई एप्लीकेशन लिखना है अपने प्रिंसिपल को, आपको लेटर लिखना है अपने प्रिंसिपल को, तो डेजिग्नेशन हो गया प्रिंसिपल और उनका जो एड्रेस है कॉलेज के साथ वो लिख दो टू the principal, उसके बाद एड्रेस लिख देना। आपको लिखना है अपने लेटर को आप लिखना चाह रहे हो किसी बैंक मैनेजर को, तो फिर आप लिख दो टू the bank manager, जो उनका एड्रेस है वो लिख दो वहां पे। इसको हम बोलते हैं डेजिग्नेशन के साथ। To the BDO, to the SDM, to the DM, to the SSP, ये लिखो आप, फिर उसके बाद उनका एड्रेस लिखो आप, डेजिग्नेशन के साथ एड्रेस। ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप है डेट। डेट को लिखने के बहुत सारे तरीके हैं। जैसे सपोज आपको लिखना हो 10 जनवरी 2020, तो आप कैसे लिखोगे? 10 जनवरी 2020 या जनवरी 10 2020। उसके बाद आते हैं हम सब्जेक्ट की तरफ। हम सब्जेक्ट कहते हैं कि कौन से टॉपिक पर हम वो लेटर लिखने जा रहे हैं, और सैल्यूटेशन कहते हैं वो जो हम dear sir, dear ma'am, honourable sir, honourable ma'am, respected sir, respected ma'am, ये सारी चीजें ना सैल्यूटेशन में आती हैं। मैं आपको बता दूं कि अभी मॉडर्न लेटर जो हम लिखते हैं उसमें सबसे बढ़िया तरीका ये होता है कि आप डियर सर या डियर मैम लिख दो, आपका सैल्यूटेशन हो गया। अच्छा हाँ, जहां तक बडी की बात है तो बडी जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, यानी आपको जो लिखना है, जिस टॉपिक पे लिखना है, जो सब्जेक्ट है आपका, वो यहाँ वो जो कंटेंट है ना बडी का आपका बिल्कुल शॉर्ट होना चाहिए और टू the point होना चाहिए, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड। यानी आप फॉर्मल लेटर लिखने जा रहे हो, आप अनऑफिशियल वर्ड से, अनऑफिशियल फॉर्मेलिटीज से बिल्कुल दूर रहोगे। आते हैं हम अगले स्टेप की तरफ। हमारा अगला स्टेप है कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज। कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज कहते हैं हम जैसे एंड करते हैं, वहां पे कहते हैं ना yours, your sincerely, your faithfully, ये कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज कहलाता है। और जो सबसे लास्ट स्टेप है वो है signature and address of the sender, यानी हम जो लिख रहे हैं तो हमारा सिग्नेचर और फिर उसके नीचे हमारा एड्रेस लिखने वाले का, जिसको हम लिख रहे हैं वो सबसे ऊपर, जिस जो लिखने वाला है वो सबसे नीचे। चले आते हैं <clears throat> अच्छा हाँ, इंपॉर्टेंट नोट, मैंने यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट नोट दिया है। सबसे पहली चीज, there must be a gap of one line between each step, यानी हम जो ये हर स्टेप लिख रहे हैं ना, इस हर स्टेप के बीच में एक लाइन का गैप होना चाहिए, वन लाइन का गैप होना चाहिए यहाँ पे। और अगला, अच्छा हाँ, सैल्यूटेशन और बडी, इस दोनों के बीच में गैप नहीं होगा। सेकंड है, all the steps must be written on the left. जितने भी स्टेप्स है ना, आपको सभी के सभी स्टेप्स को बाईं तरफ लिखना है। एक चीज और मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके लिए एक फॉर्मेट बिल्कुल रेडी कर दिया है, ठीक सामने आपके मौजूद है, देख लें, एप्लीकेशन फॉर फी कॉन्सेशन। अगर आप स्टूडेंट हैं कॉलेज के <clears throat> और अगर आपको अपने प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखना है तो मैंने वो एप्लीकेशन का फॉर्मेट लिख दिया है यहाँ पे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैंने हर स्टेप के बीच में यहाँ पर एक लाइन का गैप इसलिए नहीं छोड़ा है कि इस स्लाइड में हमारे पास उतना स्पेस था ही नहीं। आप अपने एग्जाम में या फिर आप जहां लिखो, आपको जब भी एप्लीकेशन लिखने की जरूरत पड़े आप वहां पे एक लाइन का गैप जरूर देना। चले आते हैं सबसे हमारे फर्स्ट स्टेप की तरफ। हमारा जो फर्स्ट स्टेप है वो है address of the concerned person with the designation to the principal CM Science College Darbhanga Lalbagh 846004। ये हो गया एड्रेस और डेजिग्नेशन। उसके बाद एक लाइन का गैप देना। फिर देखो आप, मैंने डेट दिया है फरवरी 13, 2019। सब्जेक्ट है फॉर फी कॉन्सेशन, यानी फीस की छूट के संबंध में। अब आ जाते हैं हम सैल्यूटेशन की तरफ। ऑनरेबल सर या ऑनरेबल मैम जो भी है उस कॉलेज के, वो लिखो आप। उसके बाद लिखना स्टार्ट करो। ये बड़ी देखो मैंने सिर्फ और सिर्फ 4 से 5 लाइन में कंप्लीट कर दिया, इन ओनली 4 to 5 lines. बड़ी ज्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए। आप फॉर्मल लेटर लिखने जा रहे हो, ये आपके माइंड में होना चाहिए। मैं किसी वीडियो में, अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम इनफॉर्मल लेटर कैसे लिखते हैं। अब चलो देखो बड़ी क्या है यहाँ पे। With due respect I beg to state that I am a poor student of your college. I have always been good at my studies. I want to make a mark in my life, but due to a small income, my father is unable to afford my expenses. He has to maintain a family by a small shop. So I request you to grant me full concession in my tuition fee. I'll always be grateful for your gratitude on me. मतलब कि मैं आपको विनम्रता के साथ ये कहना चाहता हूं कि मैं एक गरीब स्टूडेंट हूं आपके कॉलेज का, मैं पढ़ने में बहुत अच्छा हूं, मैं अपनी जिंदगी में कुछ करना चाहता हूं, लेकिन अपने फादर के स्मॉल इनकम की वजह से वो मेरे पढ़ाई के खर्च को मेंटेन करने में, उस खर्च को मेंटेन करने में, अफोर्ड करने में अनेबल हैं। उनको एक बड़ी फैमिली चलानी पड़ती है सिर्फ एक छोटी सी दुकान से। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी फीस में पूरी तरह से छूट दे दें। मैं इसके लिए आपका शुक्रगुजार रहूंगा, आपके इस एहसान, आपका मैं एहसानमंद रहूंगा, मतलब आपके एहसान के लिए मैं आपका शुक्रगुजार रहूंगा। ये आपकी बड़ी हो गई। और बड़ी के बाद कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, your faithfully, आपका विश्वासी, यहां पे आप अपना सिग्नेचर देना, रमीज, व्हाटएवर जो नाम है आपका, क्लास 12th, roll 10। और लिख कहां से रहे हो आप, अगर एग्जाम में आप लिख रहे हो तो आप लिखना एग्जामिनेशन हॉल, अदरवाइज आप जहां से लिख रहे हो वो लिखना। अगर आप एग्जाम के लिए लिख रहे तो ये नीचे में एग्जामिनेशन हॉल लिखोगे, अपने घर का एड्रेस मत लिखना। Thanks for watching. Follow me on Insta, follow me on Facebook, everywhere. I'm Atif Aarfi.